पहला प्रश्न दे रहा है, निम्नलिखित में से कौन से उत्तर वैदिक ग्रंथ हैं। यहाँ पे पांच ऑप्शन दिए गए हैं, आपको टिक करना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही है। पूछ रहा है उत्तर वैदिक ग्रंथ के बारे में, और आपको पता होगा उत्तर वैदिक ग्रंथ किसे बोले जाते हैं, तो जो भी ग्रंथ उत्तर वैदिक पीरियड में लिखे गए हैं उन्हें क्या बोला जाता है, उत्तर वैदिक ग्रंथ। और जिसको ऋग्वैदिक काल में लिखा गया है उसको बोला जाता है ऋग्वैदिक ग्रंथ। तो यहाँ से आपको बताना है, ज़्यादातर लोग इस क्वेश्चन का जवाब गलत देने वाले हैं, तो आप अलर्ट रहिएगा। आपके सामने ऑप्शन है ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण ग्रंथ और उपनिषद। और जल्दी से मैं आपको बताना चाहूँगा इसका सही उत्तर क्या है। तो इसका सही उत्तर है दो, तीन, चार और पाँच। याद रखिए ये जो नीचे के चार हैं ये चारों के चारों उत्तर वैदिक ग्रंथ है, जबकि ऋग्वैदिक काल में सिर्फ एक ग्रंथ लिखा गया था, ऋग्वेद। ठीक है, आपको पता होगा कि जो वेद हैं वो चार वेद होते हैं। ठीक है, चारों वेदों में जो ऋग्वेद है ये सबसे पुराना माना जाता है, और ऋग्वेद का नाम ऋग्वेद इसलिए पड़ा क्योंकि वो लिखा गया था ऋग्वैदिक पीरियड में। बाकी जो सामवेद है जो यहाँ पे ऑप्शन में नहीं दिया है वो भी याद रखिए, सामवेद हो गया, यजुर्वेद हो गया, अथर्ववेद हो गया, ब्राह्मण ग्रंथ हो गया, उपनिषद हो गया। इसके अलावा बहुत सारे ग्रंथ लिखे गए हैं जो कि ऋग्वेद के बाद रचे गए हैं। इस वजह से उन सभी को एक साथ क्या माना जाता है, उत्तर वैदिक ग्रंथ माना जाता है। अच्छा, एक पॉइंट और याद रखिएगा, ये जो भी उत्तर वैदिक ग्रंथ लिखे गए हैं इन सभी ग्रंथों की जो रचना हुई थी ये भारत में खास करके जो हमारा गंगा यमुना का बेल्ट था, जो गंगा यमुना का क्षेत्र था, ये जो मैदानी क्षेत्र था, इसी में इसकी रचना हुई है। और इसके पुरोहितों द्वारा रचित इन ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के अनुष्ठानों और उनके संपादन की विधियां बताई गई हैं। बाकी इसके अलावा और क्या बताए गए हैं अगर एग्जाम में पूछे तो जो सामाजिक नियम कानून थे उसके बारे में भी यहाँ डिस्कस किया गया है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, दो, तीन, चार और पाँच। ओके, यानी यहाँ पर डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला देखिए, ज़्यादा नहीं केवल बीस प्रश्न आपके सामने मैं लेके आता हूँ। यहाँ पे है सूची को मिलान करना है। आपको पता होगा पीसीएस के एग्जाम में खासकर इस तरह के प्रश्न जो है कम से कम दस होते हैं। ठीक है, अगर इसको आप पढ़ते हो तो जान लो एक नंबर आपका सही होने का चांस है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, आपको मिलाना है ब्राह्मण, शूद्र, विष और क्षत्रिय। और यहाँ पे वर्ड आधारित कार्य विभाजन है, बड़ा आसान आराम छोटा सा प्रश्न है यार, इसको तो आप देख कर कर सकते हो। अभी देखो क्या होता है, ब्राह्मण का काम क्या रहेगा, ब्राह्मण का काम होता है यज्ञ करना, ठीक है, क्षत्रिय का काम होता है रक्षा करना, दो तो ऐसे ही हो गया। शूद्र का काम होता है सेवा करना और विष का काम होता है व्यापार करना। विष, विष ही आगे चल के क्या कहलाए, वैश्य बोला गया। विष को ही क्या बोला गया, वैश्य बोला गया। अच्छा, इनमें से जो ब्राह्मण था, क्षत्रिय था और विष था, ये तीनों को पूजा करने का अधिकार था और यज्ञ करने का अधिकार था, मंदिरों में जाने का अधिकार था। लेकिन जो शूद्र थे, याद रखिए, इनके साथ बड़ी नाइंसाफी होती थी और इनको जो है मंदिरों में जाने का अधिकार नहीं था, इनको अछूत समझा जाता था। ठीक है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो फिर से एक बार देख लीजिए, ब्राह्मण का काम यज्ञ करना यानी टू हो जाएगा और ये वाला वन हो जाएगा यानी टू वन और फोर थ्री यानी दो एक चार तीन। तो ढूंढ लीजिए यहाँ पर दो एक चार तीन, आपका ऑप्शन नंबर ए क्या है, ये सही हो जाएगा। ओके, समझ में तो आ ही रहा होगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, नेक्स्ट है हमारे पास कथन और कारक के बारे में बता रहा है। कथन और कारक के बारे में दे रहा है कि वैदिक काल में प्रायः महिलाओं को शूद्र के समान माना गया है। ठीक है, ये चीज़ बड़ा गलत है। मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, एक बाहरी बात आ गया, मैं चाह रहा हूँ डिस्कस कर दूँ। मेरे पास आज से दस दिन पहले एक बच्चे का फ़ोन आया और एक्चुअली में उसने बहुत बड़े बड़े कमेंट किए थे मेरे चैनल पे। तो मैं क्या करता हूँ ना कि जो देखिए छोटे कमेंट करते हैं उनको तो मैं देखता ही हूँ, अगर कोई लड़का बहुत बड़ा कमेंट किया तो उस पर भी मेरा ध्यान जाता है। तो उस लड़के ने कम से कम एक दिन में और एक घंटे के अंदर कम से कम दस से बारह कमेंट आया और नाम था उनका सिद्धार्थ आर्य, ठीक है, सिद्धार्थ कुमार सिंह आर्य उसका नाम था। तो मैंने कमेंट उसका खोला, हालांकि उसने जो बात कहा था बिल्कुल सही बात कहा था, हो सकता है कि आज हमारा वीडियो भी देख रहे हो, ठीक है। और मैं बार बार रहा रहा इसलिए नहीं निकल रहा है मेरे मुँह से क्योंकि उसका जो नॉलेज था मैं आपको बता नहीं सकता कि पूरे भारत में शायद ही एक लाख बच्चों में से कोई बच्चा ऐसा जो उसकी इतना जानकार हो। मैं मानता हूँ यार, सैल्यूट करता हूँ, अगर वो भाई यहाँ पर मेरा वीडियो देख रहा होगा तो मेरा सैल्यूट है उसको। बहुत बेहतरीन जानकारी उसके पास थी, आप मानोगे नहीं, वो लड़का सिर्फ अभी क्लास ट्वेल्थ में है, सिर्फ क्लास ट्वेल्थ में है और मुझसे तो पता नहीं कितने गुना आगे है, मैं आपको बता नहीं सकता। आपको लगेगा नितिन सर क्या बोल रहे हैं, मैं सही बोल रहा हूँ मेरे भाई। हमने मैंने उससे बात किया, पूरे एक घंटे तक हमारी बात हुई, ठीक है, और बहुत अच्छा लगा बात। उसका फोकस जो था केवल इस बात पे था कि सर ये जो इतिहास आप पढ़ा रहे हो ना, सही इतिहास पढ़ाओ। तो पहली बार मुझे ऐसा लगा कोई मुझे चैलेंज कर रहा है कि इतिहास सही पढ़ाओ, बट मैंने भी सोचा यार कि मेरी गलती क्या है, सुन तो लेता हूँ सामने वाले। मेरी एक आदत है कि मैं बात सबकी सुनता हूँ, ठीक है। मैंने उससे पूछा भाई ऐसा मैंने क्या गलत पढ़ा दिया जो आप ऐसे बोल रहे हो? तो उसने कहा कि सर आप वही इतिहास पढ़ा रहे हो जो हमारे देश में अंग्रेजों ने लिख कर गया है, आप ओरिजिनल इतिहास तो जानते ही नहीं हो। तो हमने कहा बताओ भाई ओरिजिनल इतिहास क्या है। उसने मुझे बहुत सारा सोर्स दिया और मैं बहुत जल्दी वो सारा सोर्स आपके सामने लेके आने वाला हूँ कि हमारा वाकई में भारत का ओरिजिनल इतिहास क्या है। फिलहाल ये पढ़ना आपको ज़रूरी क्योंकि एग्जाम में यही आने वाला है, ठीक है। तो ये मुझे इसलिए याद आ गया कि यहाँ पर जो कथन दिया हुआ वैदिक काल में प्रायः महिलाओं को शूद्र माना गया, और आप कई बार पढ़ोगे कि मनु ने भी क्या कहा है, मनु जो स्मृति है उसमें भी महिलाओं को शूद्र कहा गया है, जबकि जो है आप मनु के श्लोक पढ़ोगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि मनु ने स्त्रियों को शूद्र नहीं माना, स्त्रियों को पवित्र माना है, ठीक है, उसको शूद्र के समान नहीं माना गया है। तो ये जो है अंग्रेजों ने लिख कर दिए गए हैं और उनके द्वारा ये इतिहास लिखा गया। इस वजह से हम लोगों को लगता है कि वैदिक पीरियड जो था बड़ा ख़राब पीरियड था, इवन मुझे भी लगता है, लेकिन मैंने हकीकत तो मैं जानता हूँ क्या है। मैं बहुत ही जल्दी आपको हकीकत से रूबरू कराऊंगा, लेकिन उसके पहले मैं चाहूँगा कि मॉडर्न History में कवर करा दूँ। तो देखिए यहाँ पर कथन दे रहा है कि वैदिक काल में प्राय महिलाओं को शूद्र माना गया था, और कारण दे रहा है वैदिक काल में सामान्यतः महिलाओं तथा शूद्रों को वेदों का अध्ययन का अधिकार नहीं था। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा कथन जो है सत्य है। तो बताऊं आपको, यहाँ पर जो दोनों कथन दे रहा है सही तो दे रहा है, लेकिन इसके डिस्कस करने का तरीका गलत है, यानी आर जो है ए का सही तरीके से स्पष्टीकरण नहीं कर रहा है। महिलाओं को शूद्र माना गया, ये भी बिल्कुल सही है। महिलाओं और शूद्रों दोनों को वेदों का अध्ययन करने का अधिकार नहीं था, ये भी बिल्कुल सही है। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हो, महिलाओं को वेदों का अध्ययन करने का अधिकार नहीं था, सीधा सीधा उनको इस चीज़ से अलग रखा गया था। तो राइट आंसर बी होगा। <clears throat> आगे है ऋग्वैदिक काल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दे रहा है। क्षत्रिय और वैश्य दोनों ही यज्ञ का अधिकार प्राप्त था इन दोनों को, तो पहले भी मैं आपको बता चुका हूं इसके बारे में। शूद्रों को अछूत माना जाता था, ये भी मैं आपको बता चुका हूं। सभी वर्णों का निर्धारण जन्म के आधार पर होता था, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। आज जो है कर्म के आधार पर सब कुछ होने लगा है, लेकिन एक ज़माना था जब जन्म के आधार पर ही क्या होता था, वर्णों का विभाजन हो जाता था। अगर अब मैं किसी कास्ट का नाम लेना उचित नहीं है, इस वजह से मैं आपको इसका एग्जाम्पल नहीं दूंगा, आप खुद ही खुद खुद जो है समझ रहे होंगे। फिलहाल अच्छा एक एक चीज़ और जान लीजिए, यहाँ पे आप बताओ जो सही आंसर क्या होगा। यहाँ पे तो हमको लग रहा है एक दो तीन सही है, बट यहाँ पे यार एक दो तीन का तो ऑप्शन नहीं दे रहा है, तो ऐसे में जो है आप क्या टिक करोगे बताओ जल्दी से, आप ऐसे में क्या टिक करना चाहोगे? तो ऐसे में देखिए ध्यान से फिर से एक बार डिस्कस कर लेते हैं। पहला वाला तो पक्का सही है कि क्षत्रिय और वैश्य ये दोनों यज्ञ करते थे, और लास्ट वाला भी सही है कि वर्णों के आधार पर, सॉरी वर्ण का निर्धारण जन्म के आधार पर होता था। ये शूद्रों को अछूत माना जाता था, ये सही है, बट एक बात याद रखिए, ये अछूत की अवधारणा जो थी ये वैदिक काल में आई। अछूत की अवधारणा कहाँ पे, वैदिक काल में आई। उत्तर वैदिक काल तक जो है शूद्रों को अछूत नहीं माना जाता था। बाद के काल में जो शिल्पकार थे, शिकारी थे, भोजन संग्राहक थे और जो शवों को जलाने वाले या दफनाने वाले लोग थे, ठीक है, इन लोगों को अछूत माना गया। इस वजह से दोस्तों बाद के समय का है। और यहाँ पर वैदिक काल के संदर्भ में बात कर रहा है तो पॉइंट एक बार नोट कर लीजिएगा। वैदिक काल में, अब देखिए वैदिक काल में ऋग वैदिक भी आता है और उत्तर वैदिक भी आता है, तो जो ऋग वैदिक था उसमें तो नहीं माना गया ना शूद्रों को अछूत। उत्तर वैदिक काल के लास्ट समय में शूद्रों को अछूत माना गया, इस वजह से इस ऑप्शन के गलत होने के चांस ज़्यादा हैं। अदरवाइज अगर यहाँ पे ऑप्शन दिया रहता एक दो तीन तो हम उसको टिक जरूर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा एक और तीन, यानी आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन है, वैदिक काल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दे रहा है ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई वर्ण व्यवस्था सभी के द्वारा पूर्णतः स्वीकार नहीं की गई। दूसरा दे रहा है उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर क्षेत्रों में पुरोहितों का प्रभाव बहुत सीमित था। आपको बताना है कौन सा कथन यहाँ पर सही है, तो आपको बताऊं दोस्तों, आप खुद पहले बता दो। चलो आपका टाइम बता समाप्त। तो यहाँ पर एक और दो दोनों सही है। चलो डिस्क्राइब कर देता हूँ इसके बारे में, ध्यान से सुन लो। देखो आपको पता होगा कई लोगों ने ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया था और कुछ राजा स्वयं को पुरोहितों से भी श्रेष्ठ मानते थे और कुछ लोग तो जन्म के आधार पर मानते थे और कुछ लोग वर्ण के आधार पर मानते थे, यानी अलग अलग लोगों के द्वारा अलग अलग मान्यताएं थी। बट इसके अतिरिक्त भी कुछ लोग व्यवसाय के आधार पर लोगों के बीच दोस्तों वो आ गया था टेक्निकल प्रॉब्लम और यहाँ से आपका वीडियो दो पार्ट में हो गया और इसको आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। आज मेरे मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम आ गई है, ठीक है, तो थोड़ा सा आप सपोर्ट करिएगा। तो यहाँ पे देखो क्या दे रहा है, क्वेश्चन नंबर छः दे रहा है, पुरातत्वविदों ने जनपद नामक इकाई की इकाइयों की कई बस्तियों की खुदाई की है। ये जनपदीय बस्ती या बस्तियाँ निम्नलिखित में से किन स्थानों पर स्थित है, ये आपको बताना है। पुराना किला दिल्ली, हस्तिनापुर मेरठ और अतरंजी खेड़ा एटा। तो इसमें से आपको बताना है कहाँ पर पुरातत्वविदों ने जनपद नामक इकाइयों के बारे में पता किया है। तो मैं आपको बताऊं दोस्तों, जो तीनों के तीनों जगह दे रहे हैं, एक, दो और तीन, यानी दिल्ली, मेरठ और एटा, इन तीनों जगह की खुदाइयों पर क्या मिले हैं, वहाँ पर जनपद नामक इकाई की प्राप्ति हुई है। ओके, आगे देखिए, महाजनपदों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दे रहा है महाजनपदों की कई राजधानियों की किलेबंदी की गई थी, पढ़ाया हूँ आपको पता भी होगा। राजा सेना रखने लगे थे जिसे वेतन दिया जाता था, वेतन का संपूर्ण भुगतान आहत सिक्कों के रूप में होता था। देखो यही नाटक करता है जब कभी केवल शब्द का इस्तेमाल हो जाए, ठीक है, या इस तरह के शब्द का इस्तेमाल हो जाए, जान लो वहाँ कुछ ना कुछ गड़बड़। यार क्यों यहाँ पे लिख रहे हो संपूर्ण भुगतान आहत सिक्कों के रूप में, ये पॉइंट खाली देकर गलत कर दिया, अदरवाइज यहाँ तक जो था बिल्कुल सही था, यानी केवल एक यहाँ पर सही हो जाएगा और दूसरा वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्योंकि कभी-कभी क्या होता था, सिपाहियों को वेतन जो है पूरे साल के रखा जाता था, कभी-कभी आहत सिक्कों रूप में, के रूप में दिया जाता था, कभी-कभी पूरा वेतन नहीं दिया जाता था, तो बहुत सारी कंडीशंस थी। ओके, आठवां क्वेश्चन है महाजनपदों की। देखो मैं थोड़ा सा स्पीड में इसलिए पढ़ा रहा हूँ, मोबाइल में कुछ टेक्निकल फॉल्ट है और इस वजह से थोड़ा सा स्पीड में हूँ। ओके, महाजनपदों की कर प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दे रहा है प्रायः उपज का एक बटा तीसरा हिस्सा कर के रूप में निर्धारित किया जाता था, जिसे भाग कहा जाता था या बलि कहा जाता था, सही है ना। और दूसरा दे रहा है कारीगरों को श्रम के रूप में कर का भुगतान करना पड़ता था। तो ये भी मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया हूँ और आपको बताना है। चलो कौन सा सही है बता दो। तो पहला वाला गलत है दोस्तों, दूसरा वाला केवल सही है। अब आपके दिमाग में आएगा लिखा तो बिल्कुल सही है, थोड़ा सा मेरे भाई याद कर लो, एक बटा तीन हिस्सा नहीं था, एक बटा छः हिस्सा कर था। हम बात कर रहे हैं महाजनपदों की, तो फोकस करिएगा महाजनपदों पर। जो कृषक थे या जो लोग थे, अधिकांश लोग उपज का एक बटा छठवां हिस्सा जो है देते थे, पे करते थे राजा को लगान के रूप में, जिसे हम भाग बोलते थे या बलि बोलते थे। तो फोकस करिएगा यहाँ पे एक बटा तीन की वजह से गलती हो गई है, इसलिए पहला ऑप्शन हो जाएगा गलत और दूसरा हो जाएगा सही। ये मैं आपको पढ़ाया था कि जो भी कारीगर हुआ करते थे ये श्रम के रूप में अपने कर का भुगतान करते थे। नौवां क्वेश्चन है महाजनपदीय कर व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दे रहा है पशुपालकों को जानवरों या उनके उत्पाद के रूप में कर देना पड़ता था। किसको? जो पशुपालक होते थे वो तो या तो जानवर देते थे या जानवरों से जो उत्पाद मिलते थे, दूध, दही, घी, मक्खन कुछ भी मिल जाए, ठीक है, वो लेके आते थे, देते थे राजा को। दूसरा दे रहा है व्यापारियों को सामान खरीदने या बेचने पर भी कर देना पड़ता था।
और तीसरा दे रहा आखेटक और संग्राहक कर से पूर्णतः मुक्त थे। क्यों? ये राजा के ससुराल वाले थोड़े थे कि कर से मुक्त रहेंगे, ठीक है। तो इनको भी कर देना पड़ता था। इनको क्या देना पड़ता था? ये जो अपने आखेट या शिकारी लोग होते थे, शिकार के दौरान या तो पैसे के रूप में कर का भुगतान करें या तो फिर राजा को क्या करें, नए नए जानवर देना के कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा कर के रूप में, मुक्त तो नहीं हो सकते ना। यानी तीसरा हो जाएगा गलत और पहला और दूसरा हो जाएगा बिल्कुल सही, यानी यहाँ पर जो ए वाला है ये हो जाएगा राइट आंसर। दसवां क्वेश्चन है, प्राचीन महत्वपूर्ण नगर कौशाम्बी, कौशाम्बी, आहा कौशाम्बी से याद आ गया एक लड़की का मुझे, ठीक है, उनका नाम है ममता भारतीय, ठीक है, और मैं इनको जीवन भर याद रखने वाला हूँ। रीज़न क्या है कि पूरे के पूरे रक्षाबंधन के त्यौहार में ये एकमात्र लड़की थी जिसके बारे में आज मैं इनका लेटर भी आपको पढ़ के सुनाया हूँ, और इनका लेटर मेरे घर तक आया था और इनका, इनके द्वारा भेजी गई जो राखी थी वो भी मेरे घर तक आई थी, तो इसलिए मुझे याद आ गया उनका घर कौशाम्बी है। ओके, तो आइए यहाँ पे देखिए, प्राचीन महत्वपूर्ण नगर कौशाम्बी निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित था? यहाँ दे रहा है मेरठ, गाजियाबाद, इलाहाबाद और वाराणसी। तो ये कहाँ पर है? याद रखिए इलाहाबाद जिला में पड़ता था। फिलहाल अब तो कौशाम्बी एक नया जिला हो चुका है, ओके, ये अलग हो गया है, बट जिस समय की बात कर रहा है उस समय में यह जो है इलाहाबाद का एक हिस्सा हुआ करता था, ठीक है। और इलाहाबाद को किस नाम से जानते थे? आधे लोग को तो यही नहीं पता होगा, वत्स बोलते थे यार, प्रयाग मत बोल देना गलती से, प्रयाग नाम से कोई महाजनपद नहीं था, वत्स नाम से महाजनपद था और इसकी राजधानी भी कहाँ थी? कौशाम्बी। आगे देखिए, महाजनपदी युग में कृषि क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन आए थे, इन परिवर्तनों के संदर्भ में विचार कीजिए। पहला दे रहा है हल के फाल अब लोहे के बनने लगे थे। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा 900 बीसी के बाद जो है लोहे की खोज हो गया, इसके बाद से बहुत कुछ चेंजिंग हुआ और हल के फाल भी लोहे के बनने लगे थे। आगे देखिए, लोगों ने धान की कृषि बीज छिड़क कर करने के उपाय बजाय धान के पौधों का रोपण शुरू किया ताकि जो है धान के फसल को बढ़ने में ज़्यादा समय न लगे। तो आपको बताना है यहाँ पे राइट आंसर क्या है, और इसका आंसर आप सभी को पता होगा क्योंकि पढ़ाते समय बहुत अच्छे से डिक्लेयर किया था। एक और दो यहाँ पर दोनों सही हैं, बताना तो नहीं पड़ेगा ना, पता ही होगा। आगे देखिए, मगध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गंगा और सोन नदी मगध से होकर गुजरती है। जी हाँ दोस्तों, गंगा गंगा और सोन नदी के संगम पर मगध स्थित है, ठीक है। एक बात तो याद रखिए, मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था, बिल्कुल सही बोल रहा है कि एक हिस्सा जंगलों से भरा था और मगध की हाथियां बड़ी फेमस थी, और खासकर मगध में जो कलिंग वाला क्षेत्र पड़ता था ना, वहाँ की हाथियाँ बहुत अच्छी होती थी। इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें हैं। अब आप ही दिमाग लगा लो, बिहार से थोड़ा सा आगे पहुंच जाओ, झारखंड, छत्तीसगढ़, सब खदान ही खदान मिलेगा। बट यहाँ कहानी दे दिया लौह अयस्क की खदानें, तो बताइए उधर लौह अयस्क की खदान है कि नहीं? जी हाँ दोस्तों, वहाँ पे लौह अयस्क की भी खदान थी, ठीक है। और इस पॉइंट के लिए आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, one two and three. Okay, आगे बढ़िए। तेरहवां प्रश्न देना, निम्नलिखित में से कौन सा मगध का शासक नहीं रहा है? ये तो आप बता ही दोगे, अब इतना पढ़ाने के बाद भी अगर नहीं बता पाओगे तो गड़बड़ हो जाएगा। बिंबिसार ये भी था, देखो बिंदुसार की बात नहीं कर रहा, बिंबिसार की बात कर रहा है, हर्यक वंश वाले की बात कर रहा है, ठीक है। अजात शत्रु ये भी हर्यक वंश था। महापद्मनंद नंद वंश का संस्थापक था। प्रसेनजीत दोस्तों ये शासक नहीं था, क्यों? प्रसेनजीत भैया कोसल का शासक था। कोसल बोले तो किसको? कोसल बोले तो बताओ फटाक से। कोसल क्या था? कोसल एक अलग से महाजनपद था। ओके, इसको याद रखिए। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से नगर मगध की राजधानी कभी नहीं रहा, वो बता दीजिए। राजगिरी, पाटलिपुत्र या श्रावस्ती। <laughs> तो बड़ा मजाक कर रहा है यार, श्रावस्ती कभी राजधानी नहीं रही, श्रावस्ती एक अलग से जो है राजधानी थी, ठीक है। राजगिरी ये शुरुआत में थी, पाटलिपुत्र बाद में बना। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने किया है? राजा उदयन ने, ठीक है। और राजगिरी तो शुरुआत में थी, ठीक है, जिस समय बौद्ध महाजन, बौद्ध महासभा हुई थी उस समय। तो याद रखिएगा इस पॉइंट को। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक और दो जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, और पाटलिपुत्र को अभी पटना नाम से जाना जाता है और राजगिरी को अभी किसको बोलते हैं? राजगीर नाम से जानते हैं। और रही बात श्रावस्ती की, तो ये कोसल महाजनपद की राजधानी थी, ठीक है, कोसल की राजधानी थी, पटना की यानी मगध की नहीं थी। सिकंदर द्वारा अपने विश्व विजय अभियान के दौरान भारतीय उपमहाद्वीप में मगध की ओर कूच करने के संदर्भ में विचार कीजिए। सिकंदर की सेना आगे बढ़ने से इनकार कर दी थी। पूरी कहानी आपको समझाया हूँ कि सिकंदर की सेना जो है क्यों सरेंडर कर रही थी। सिकंदर की सेना भारत के शासकों के पैदल सेना, रथ सेना, हाथियों की बड़ी बड़ी सेनाओं से भयभीत थी। तो इसमें से बताना है क्या सही है और क्या गलत है। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर दोनों जो है ऑप्शन लिखे हैं वो दोनों के दोनों सही हैं। अच्छा, इनकी और भी कंडीशन थी, सिकंदर की सेना वापस चली गई, इसके पीछे और भी राज थे, क्योंकि वो विश्व विजय अभियान पर निकला था और बहुत देशों से लड़ते हुए गुजर रहा था। तो जो सिकंदर की जो मुख्य कारण है, सबसे मुख्य कारण बता रहा हूँ, ठीक है, वो ये है कि सिकंदर की सेना में जो लोग थे वो अपने घरों को पिछले करीब पाँच सालों से छोड़े हुए थे और अब उनको लड़ाई से मन भर गया था। वो चाह रहे थे कि वो अपने बीवी बच्चों के पास जाएं, ठीक है, उन्हें अपने घर की याद भी सता रही थी। तो ये एक सबसे बड़ा कारण ये था। इसके अलावा भयभीत होना तो ये तो था ही था। सोलहवां प्रश्न दे रहा है, मगध के निकट ही वज्जी राज्य था। जी हाँ दोस्तों, याद रखिए मगध के निकट एक और राज्य था वज्जी, और वज्जी की राजधानी जरा बता दीजिए कहाँ पे थे भैया? वैशाली थी। वज्जी की राजधानी कहाँ पे? वैशाली। ओके, अच्छा पता है यहाँ पर क्या था? यहाँ पे संघ गणराज्य था, पता है ना, पूरे वर्ल्ड वाइड फेमस थी वैशाली। विश्व का सबसे पुराना गणतंत्र कौन सा था? वैशाली। विश्व का, वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ, सबसे पुराना गणतंत्र वैशाली। और अगर मैं बात करूँ मथुरा की तो ये सूरसेन महाजनपद की राजधानी थी। कौशाम्बी की बात करूँ तो ये वत्स की राजधानी थी। और चंपा की बात करूँ तो चंपा चमेली नहीं, चंपा बोल रहा अंग महाजनपद की। अंग का नाम सुना था कि नहीं? अंग महाजनपद। अरे कौन राजा था यहाँ का? दुर्योधन ने कर्ण को दान दिया था, अंग का राजा बनाया था, याद है? महाभारत पढ़ो थोड़ा सा उठा के, धार्मिक बनो। सत्रहवां क्वेश्चन दे रहा है, गढ़ या संघ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दे रहा है, एक ही शासक के अधीन एक विशाल राज्य क्षेत्र गढ़ या संघ कहलाता था। पता है आपको संघ क्या होता है या गढ़ क्या होता है? दूसरा दे रहा है, बुद्ध तथा महावीर दोनों ही गढ़ या संघ से संबंधित थे। तो आप बता दो कौन सा यहाँ पर सब जो है सही है। तो बुद्ध और महावीर ये दोनों गढ़ या संघ से संबंधित तो थे, बट यहाँ पे गलत ये है कि एक ही शासक, के अधीन एक विशाल राज्य क्षेत्र क्या कहलाता था? संघ या गणराज्य कहलाता था। तो ये गलत बोल दिया। याद रखिए गण शब्द का प्रयोग माने गण माने ही होता है कई शब्द, जहां एक से अधिक लोग हों उसी तो गण बोला जाता है, ठीक है। तो कई सदस्यों के समूह के लिए गण शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। या अगर उतना पे दिमाग नहीं गया तो यार संघ पे सोच लिए होते। संघ किसे कहते हैं? एक आदमी थोड़े संघ बनाता है, जब ये दो या दो से अधिक व्यक्ति होते तभी तो संघ का निर्माण होगा। यानी यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एक ही शासक बोल के गलत कर दिया। यहाँ पे बोल देता अगर एक या एक, एक नहीं, एक से अधिक शासक के अधीन एक विशाल राज्य क्षेत्र क्या कहलाता है? गढ़ या संघ कहलाता है, तो आपका सही हो जाता। ओके, चलो आगे देखते हैं। अठारहवां, गढ़ों या संघों पर निम्नलिखित में से किस शासक ने विजय प्राप्त किया था, ये बता दो आप। तो गुप्त शासकों ने विजय प्राप्त किया था किसके ऊपर? गढ़ों या संघों के ऊपर। याद रखिए कई शक्तिशाली राजा इन संघों को तो जीतना चाहते थे, बस इसके बावजूद भी उनके राज्य में वो जीत नहीं पाए थे। अंतिम रूप में गुप्त शासक जो थे उन्होंने सबसे पहले गढ़ और संघ राज्यों पर विजय प्राप्त किया और उन राज्यों को अपने यहाँ मिला लिया। अगला प्रश्न है दोस्तों, दीघ निकाय निम्नलिखित में से क्या है? दीघ निकाय के बारे में बताइए, पढ़ें दीघ निकाय। यह बौद्ध लोगों का एक ग्रंथ है और बहुत फेमस ग्रंथ है। क्यों फेमस है? क्योंकि उसमें बुद्ध के द्वारा कई दिए गए व्याख्यान को शामिल किया गया है और इसको लिखा गया था लगभग तेईस सौ वर्ष पहले, एक दो नहीं तेईस सौ साल पहले। और आज के लिए आपका आखिरी प्रश्न यहाँ पे दे रहा, अजात शत्रु वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहता था। ठीक है, सुनिएगा ध्यान से। अजात शत्रु वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहता था, उसने उस विषय पर सलाह के लिए अपने एक मंत्री बुद्ध को बुद्ध के पास भेजा। अजात शत्रु ने उस मंत्री का नाम क्या था इसके बारे में बताइए। उसका मंत्री का नाम क्या था? तो पता होगा उसके मंत्री का नाम था भाई वत्सकार। क्या नाम था? वत्सकार। अजात शत्रु ने अपने मंत्री वत्सकार को वज्जी संघ पर आक्रमण करने के संदर्भ में सलाह लेने के लिए भेजा था। किसके पास? बुद्ध के पास भेजा था। ओके, तो इस प्रश्न को याद रखिएगा।